हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी अगर आप चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कल के दिन की बात करें दोस्तों तो इसी चैनल के ऊपर सुबह साढ़े दस बजे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है, तो उसको बिल्कुल भी स्किप मत कर लेना एंड इसीलिए रिमाइंडर सेट करके रख लेना। आज के दिन के पहले वीडियो की बात करें तो वो भी आप लोग स्टडी कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों आज के दिन जितने भी BREAKING NEWS है उसमें से मुझे लगता है कि सबसे बड़ी BREAKING NEWS इसी स्टॉक से रिलेटेड यहाँ पे रहने वाली है। और दोस्तों ये जो BREAKING NEWS है क्या वो पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है? तो दोस्तों 110% ये नेगेटिव न्यूज़ है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का पैसा यहाँ पे डूबने वाला नहीं है, डूब चुका है। यस, कहानी खत्म यहाँ पे हो चुकी है दोस्तों। और ये एक बहुत बड़ा लेसन हम लोग को वापस यहाँ पे दे रहा है। देखिए अगर आप एक Stock Market में अगर आप पैसा लगाते हो दोस्तों तो ये Stock Market मतलब इतना ईजी नहीं है, राइट। उसके भी कुछ रूल्स होते हैं, कुछ रेगुलेशंस होते हैं, वो हमें यहाँ पे फॉलो करने पड़ने वाले हैं। और जो सबसे फेवरेट टॉपिक रहता है खास करके रिटेल इन्वेस्टर का, पेनी स्टॉक। सो वापस ये एक बहुत बड़ी चेतावनी है दोस्तों, PennyStock में इन्वेस्ट करने से पहले आप लोगों ने बहुत सारी चीज़ों का स्टडी करना चाहिए एंड उसके बाद डिसीजन लेना चाहिए, क्योंकि आज ही के दिन एक ऐसा PennyStock है दोस्तों जिन्होंने लोगों के पैसा करोड़ों में तब्दील करके यहाँ पे दिया था कुछ ही टाइम में, वो आज सडनली जीरो हो गया। यस दोस्तों, यहाँ पे सीधा ट्रेडिंग बंद हो गई है, कोर्ट से ऑर्डर आ गए, ट्रेडिंग बंद। अगर आपके पास इसके इक्विटी शेयर्स है एंड अगर आप फॉर एग्जांपल अगर आप ये कह रहे हो कि सर मेरा पचास हज़ार इतना इतना हो गया है, एक लाख बन गया है, दस लाख बन गया है, पंद्रह लाख बन गया है, तो दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा कि अभी उसकी कोई वैल्यू नहीं, ये स्ट्रेट अवे जीरो हो चुके हैं क्योंकि आप इसको बेच ही नहीं सकते। सो बहुत ही बड़ा चौंकाने वाला फैसला यहाँ पे सामने आ चुका है। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं, कौन से स्टॉक के बारे में हम लोग बात करें। यस, आज के दिन इसके बारे में बहुत ज़्यादा चर्चाएं देखने को मिल चुकी है। Rohit Ferro Tech Limited, suddenly ये स्टॉक हम लोग को दोस्तों बंद होते हुए देखने को मिल चुका है। ट्रेडिंग अभी यहाँ पे नहीं चलेगी। अगर आप इसका चार्ट पैटर्न भी देखोगे नॉट अवेलेबल यहाँ पे आ रहा है। अगर मैं पाँच दिन की बात करूँ यहाँ पे तो यहाँ पे ट्रेडिंग चल रहा था। देन अगर हम लोग बात करें एक महीने की तो ठीक है, छः महीने की बात करें दोस्तों तो आप देख सकते हैं छः महीने में इस कंपनी ने दिए थे लगभग 194% के रिटर्न्स। देन अगर हम लोग बात करें फर्स्ट जनवरी से या फिर एक साल की बात करें तो आप देख सकते हैं एक साल में कंपनी ने दिए थे लगभग 1700% के रिटर्न। यस, मतलब एक रुपये का ये जो स्टॉक था आप लोग देख सकते हैं ये भागते भागते हम लोग को साठ रुपये तक जाते हुए देखने को यहाँ पे मिला था, राइट। एंड ओवरऑल अभी भी ये जो नीचे आया था, सो कुल मिला के जो रिटर्न्स थे यहाँ पे कमाल के रिटर्न्स थे, 1700% के रिटर्न्स।
टॉप लेवल की बात करें तो तीन तीन हज़ार परसेंट के भी रिटर्न्स थे और इतने ज़बरदस्त रिटर्न मिलने के बावजूद अगर किसी ने इसमें होल्ड किया होगा वो आज तो बर्बाद हो गया, क्योंकि जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि यहाँ पे आज से ही, मतलब कल से भी अगर हम लोग बात करें, मतलब कल मतलब सैटरडे संडे है, बट मंडे से अगर आप इसको बेचने जाओगे तो आपके शेयर्स दिखेंगे ही नहीं, आप चेक कर सकते हो, सीधा वो जीरो यहाँ पे बन चुका है। सो एक बहुत बड़ी वार्निंग है दोस्तों, Stock Market में संभल कर करना काम करना चाहिए। और जैसे मैंने कहा कि PennyStock, देखिए PennyStock में भी प्रकार है कि कौन सा PennyStock है, कि नॉर्मल बिजनेस वाला PennyStock है या फिर कोई ऐसा स्टॉक है जो कि कोर्ट में जिसका मैटर चल रहा है। सो दोस्तों इस कंपनी से रिलेटेड वही बातें हैं कि एनसीएलटी में हम लोग को सारा मामला देखने को यहाँ पे मिल रहा था। एनसीएलटी मतलब कंपनी से रिलेटेड जो कोर्ट रहता है उसके लिए एनसीएलटी रहता है। एंड यहाँ पे फाइनली हम लोग को खबर देखने को मिली है। देखिए खबर जिस तरीके से चलाई जाती है, ऑपरेटर कैसे फंसाते हैं कि एनसीएलटी ने क्लियर कर दिया है दोस्तों resolution plan for Rohit Ferrotech के लिए। सो रिजोल्यूशन प्लान यहाँ पे क्लियर कर दिया, मतलब एक बड़ी कंपनी ने यहाँ पे अलाउ कर दिया इस कंपनी को खरीदने के लिए। और वो बड़ी कंपनी कौन सी है? Tata steel. Yes, NCLT approve Tata steel mining resolution plan for the Rohit Ferrotech. So Tata steel mining यहाँ पे इस कंपनी को खरीदना यहाँ पे चाहती थी क्योंकि ये डूबने वाली कंपनी थी, राइट। एंड उन्होंने यहाँ पे इसके लिए जो रिजोल्यूशन प्लान भी था वो भी यहाँ पे अप्रूवल यहाँ पे मिल चुका है। तो बहुत ही सस्ते दाम में इनको यहाँ पे ये मिलने वाले हैं। आप देख सकते हैं समवेयर अराउंड 780 करोड़ के आसपास ये रिजोल्यूशन प्लान हम लोग को देखने को मिल रहा है, राइट। सो जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि आप एक डूबने वाले कंपनी के शेयर होल्डर हो, अभी टाटा इसको खरीदेंगे इसलिए लाइफ बन जाएगी, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, आप लोगों को पता ही है, ऐसी बताई जाती है बातें। एंड आज के दिन आप देख सकते हैं सीधा कंपनी के शेयर्स ही कैंसिल कर दिए, जीरो हो गया है। कोलकाता बेंच है एनसीएलटी का, उन्होंने ये ऑर्डर यहाँ पे दे दिया है। सो इसमें टाटा स्टील की तो कोई गलती है नहीं, टाटा ने तो मतलब ये डूबते हुए जहाज को बचाने की कोशिश की है, राइट। तो उनका तो बिजनेस में जो फ़ायदा रहेगा वो यहाँ पे करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। इसका अर्थ ये नहीं कि वो आपके शेयर करोड़ों के बन जाए, राइट। बट फिर भी ऑपरेटर इसी न्यूज़ का फ़ायदा उठाते हैं, न्यूज़ चलाई जाती है एंड इसी तरीके से शेयर आप देख सकते हो हज़ार हज़ार डेढ़ डेढ़ हज़ार परसेंट की रिटर्न्स, राइट। इतने तो रिटर्न्स ब्लू चिप कंपनीज में भी नहीं बनते हैं, बट वहाँ पे सेफ्टी होती है, यहाँ पे कोई गारंटी नहीं। सुबह उठकर देख लिया तो स्टॉक में ट्रेडिंग ही बंद, सब कुछ खत्म, राइट। तो कितना भी पैसा बना हो, पचास हज़ार पचास लाख कुछ भी, तो उसका कोई भी रिटर्न अभी आप लोगों को मिलने वाला नहीं है। सो दोस्तों ये कोई रातों रात नहीं होता है। आप देख सकते हैं जो चीज़ें मैं आप लोगों को बार बार बताता हूँ, रोज़ वीडियोज़ क्यों बड़े बनते हैं, कि कंपनी की बैलेंस शीट क्यों देखना होता है, पी एन एल क्यों देखना होता है, इससे हमें पता चलता है कि कंपनी का हेल्थ क्या है, राइट। ये बैलेंस शीट टाइम पास के लिए नहीं बनाते हैं, इसके पीछे कोई मकसद है। बट रिटेल इन्वेस्टर इन चीज़ों को देखना पसंद ही नहीं करते क्योंकि सिर्फ रिटर्न्स देखते हैं। सो रिटर्न्स देख के भी कोई गारंटी नहीं दोस्तों, आज के दिन भी आपके पोर्टफोलियो में ऐसा स्टॉक हो सकता है जो कि शायद से मंडे के दिन भी कैंसिल हो जाए, राइट। इसीलिए हम लोग को ये चीज़ें यहाँ पे देखनी पड़ती है। मैं डराने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको अलर्ट कर रहा हूँ, राइट। रूल्स एंड रेगुलेशन आप लोगों को यहाँ पे पता होने चाहिए, राइट। सो रिजर्व्स आप देख सकते हो इस कंपनी के, दो हज़ार करोड़ के माइनस में रिजर्व है। अभी माइनस में मतलब थोड़ी ना कंपनी में कोई यहाँ पे दम रहेगा। देन कर्जे की अगर हम लोग बात करें तो सत्तर करोड़ के आसपास का यहाँ पे कर्जा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। लॉन्ग टर्म है, शॉर्ट टर्म बोरिंग आप लोग देख सकते हो यहाँ पे हज़ार ग्यारह सौ करोड़ का देखने को यहाँ पे मिल रहा है कर्जा। कैश की अगर हम लोग बात करें तो कैश तो ऐसे ही कंपनी में क्या रहेगा, कुछ है ही नहीं, नब्बे लाख के आसपास का कैश है। चलो ठीक है, अभी कंपनी का बाकी परफॉर्मेंस देख लेते हैं, राइट। इतना तो सब कुछ देख लिया, तो चले दो हज़ार तीन से ये कंपनी हम लोग को काम करते हुए देखने को मिल रही थी। यस, बहुत ही एक बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज, मार्केट कैप देख लेना दोस्तों, एक माइक्रो कैप कंपनी। हाँ डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि शेयर प्राइस हायर लेवल से नीचे आ गया इसलिए मार्केट कैप नीचे है, बट स्टिल एक माइक्रो कैप टाइप की कंपनी, स्मॉल कैप टाइप की कंपनी जितना आप लोगों को अच्छे रिटर्न्स दे सकती है उतना उसमें रिस्क भी होता है। तो ये भी एक पॉइंट आप लोगों ने याद रखना चाहिए जो मैं हमेशा आप लोगों को यहाँ पे बताता हूँ कि मार्केट कैप क्यों इंपॉर्टेंट यहाँ पे होता है, राइट। जिस कंपनी का मार्केट कैप एक लाख लाख करोड़ का रहेगा वो कंपनी ऐसे रातों रात बंद नहीं होती है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो यहाँ पे कंपनी का ऑब्वियसली अगर आप लोग चेक करोगे, यहाँ पे रिजल्ट चेक करोगे, अभी क्या रहेगा ऐसे कंपनी का रिजल्ट। जो कंपनी का बिजनेस ही कोर्ट में था, कंपनी ने चार हज़ार करोड़ के आसपास का लोन लिया था रफली, अगर हम लोग टोटली जोड़कर बात करें, किससे, बैंक से लिया था और वो वापस नहीं दे पा रहे थे, तो बैंक ने तो बोल दिया कि इसका बिजनेस ही बंद कर दो, जितना कुछ मिले उतना ही मुनाफा। सो दोस्तों आपको बताना चाहूँगा बैंक को कितना मिलने वाला है पता है, सिर्फ तेरह परसेंट, एटी सेवन परसेंट का हेयर कट। हेयर कट मतलब क्या, एटी सेवन परसेंट भूल जाओ। सो ये चार हज़ार करोड़ है उसका एटी सेवन परसेंट करो तो समझ लेना उतना पैसा बैंक का भी डूब गया, तेरह परसेंट के आसपास बैंक को वहाँ पे पैसा वापस मिलने वाला है। छोड़ो कुछ तो मिल जाएगा, इतना ही उसमें हम लोग बोल सकते हैं। अगर यहाँ पे कोई खरीदने के लिए भी नहीं आता तो शायद से ये तेरह परसेंट भी उनको भूलना पड़ जाता। इसमें वर्स्ट पार्ट क्या है, वर्स्ट पार्ट ये है कि शेयर होल्डर को एक पैसा भी नहीं मिलने वाला है, राइट। क्योंकि जो कैटेगरी रहती है किसको पैसा मिलेगा उसमें share holder, equity share holder ही हमेशा आखिर में आते हैं, राइट। हाँ, हाँ हम लोग ये बोल सकते हैं गलत लगता है यहाँ पे, बट रूल्स में ऑलरेडी लिखा हुआ है और इससे रिलेटेड मैंने वीडियो भी बनाया हुआ है। सो, इससे रिलेटेड वीडियो कब बनाए तो ये देखो, जो StockMarketClasses मैंने शुरुआत में जो चैनल बताया, यस वहाँ पे ये सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट है दोस्तों। यही चीज़ें अगर चाहे तो मैं पेड करके भी आप लोगों को बेच सकता था, बट ये फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। ये देखिए तेरह मिनट का वीडियो है, लगभग एक लाख के ऊपर लोगों ने वीडियो देखा है। ये देखिए कंपनी बंद होने पर शेयर होल्डर को कितना पैसा मिलेगा, मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, आपके साथ क्या होगा। अभी ये भी वीडियो अगर आपको देखना है तो चलो उसका भी लिंक मैं ट्राई करता हूँ ऊपर आई बटन पे देने के लिए। अगर नहीं मिलता है तो आप लोग चाहो तो StockMarketClasses इस चैनल पे विजिट करके इसको यहाँ पे रीड कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी सिखा चुका हूँ कि क्या सीक्वेंस रहता है, शेयर इक्विटी शेयर होल्डर कहाँ पे आते हैं। तो ये रूल्स एंड रेगुलेशन है, जैसे मैंने आप लोगों को कहा आप ये नहीं बोल सकते हमें पता नहीं था करके, राइट, उसका कोई फायदा नहीं। सो कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट में क्या रहेगा, कुछ भी नहीं, सब कुछ माइनस में ही रहे तो रहने वाला है, राइट। ऐसी कंपनी में क्या हो सकता है और होने के लिए, तो ये देखिए सब कुछ माइनस में यहाँ पे चल रहा है, मतलब कंपनी का कुछ बिजनेस ही नहीं चल रहा था, फिर भी कंपनी ने सत्रह सौ परसेंट के रिटर्न दिए।
आप समझ रहे हो यहाँ पे कि कैसी चीज़ें यहाँ पे चलती है। ऑपरेटर, ऑपरेटर ने मस्त यहाँ पे माल कमाया है और दोस्तों इसके चलते जो कोई फंसा है सबसे ज़्यादा तो रिटेल इन्वेस्टर ही यहाँ पे फंसे हैं। यहाँ पे प्रमोटर की बात करें तो दोस्तों 72% प्रमोटर के पास है एंड पब्लिक 28%। सो प्रमोटर भी डूबते हुए हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, राइट। एक और इंपॉर्टेंट नोट, ज़रूरी नहीं है कि प्रमोटर 70% है मतलब ब्लाइंडली आप लोग कुछ भी करो, राइट। ये भी एक हम लोग को एक अच्छा खासा सीख देखने को यहाँ पे मिल रहा है कि 70% है प्रमोटर, 50% प्लस है, सो जो भी मन मर्जी आए हम लोग करें करके, ऐसा कोई भी नहीं है दोस्तों। हमें बाकी के भी पैरामीटर्स यहाँ पे देखने पड़ते हैं। सो ये सारी चीज़ें देखने के बाद हमें यही पता चलता है कि क्यों ये चीज़ें दोस्तों डेली बेसिस के ऊपर आपको ये पढ़नी पड़ती है, तभी जाके ये इन्वेस्टिंग इतना ईजी नहीं है। और जैसे मैंने आपको बताया कि बैंक्स को तो कुछ ना कुछ तो मिलेगा, शेयर होल्डर्स को तो कुछ भी यहाँ पे हाथ में मिलने वाला ही नहीं है। सो आखिरी अगर हम लोग बात करें तो रोहित फेरो टेक लिमिटेड, और ये कोई पहली कंपनी नहीं, इसके पहले भी बहुत सारे कंपनीज के साथ हुआ है। DHFL में ऐसा हुआ था, राइट। उसी के साथ साथ लक्ष्मी विलास बैंक में शायद से ऐसी कुछ चीज़ें यहाँ पे हुई थी, राइट। तो बताने का मकसद क्या है कि यहाँ पे अगर आपका एम ही बार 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 अगर PennyStock यहाँ पे रहेगा, देखिए PennyStock में रहना कोई गलत बात नहीं है, बट अगर आप लर्निंग के लिए रह रहे हो चलो ठीक है, बट अगर आप पूरा टाइम ही, मतलब अगर आप मार्केट में 5 साल होने के बाद भी अगर आप उधर ही हो तो फिर बहुत ही मुश्किल है फिर मार्केट में रहना, राइट। इनिशियल स्टेज में हम लोग कह सकते हैं कि पूंजी कम है, सीखने के लिए फाइन, बट बार बार अगर वही टारगेट रहेगा, और ये देखिए बेस्ट एग्जांपल है आप लोगों के सामने, आंखों के सामने कि स्टॉक इतने टॉप लेवल पे गया, देन इतना नीचे आ गया, ऑपरेटर तो यहाँ पे पंप एंड डंप करते ही रहते हैं, ऑपरेटर ने तो चलो इतना अच्छा खासा कमाई होगा, ये डंप में कौन फंसा होगा, रिटेल इन्वेस्टर, ये उम्मीद करके कि वापस स्टॉक यहाँ पे जाएगा। सो ये उम्मीद सुबह उठते ही पता चल गया कि ये स्टॉक ही बंद हो गया करके, राइट। और एग्जिट करने के लिए भी विंडो दिया था समवेयर अराउंड हार्डली 15 से 20 मिनट का, राइट। उसका भी कोई फ़ायदा नहीं था क्योंकि लोअर सर्किट ऑलरेडी लग चुका था। सो बहुत कुछ सीखने को मिला होगा आप लोगों को इस स्टॉक से रिलेटेड। एंड अगर आप चाहते हो कि मैं इससे रिलेटेड और भी डिटेल में कुछ लर्निंग वाले पॉइंट्स से रिलेटेड वीडियो बनाऊं तो आप चाहो तो कमेंट सेक्शन में येस करके बोल सकते हो। ज़रूर हम लोग और भी डिटेल में पढ़ने की कोशिश करेंगे कि ऐसे कैसे हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं ऐसे स्टॉक्स को, कैसे हम लोगों ने ऐसे स्टॉक से दूर रहना चाहिए, क्या प्रॉब्लम यहाँ पे हो सकती है। सो अगेन कहना चाहूँगा इस स्टॉक से रिलेटेड ट्रेडिंग तो फिलहाल यहाँ पे बंद हो चुकी है, अभी वापस स्टार्ट होगा नहीं होगा मुझे तो नहीं लगता। कोर्ट से ये ऑर्डर यहाँ पे आ चुका है, अभी NCLT का ये ऑर्डर है फिलहाल। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया और जैसे मैंने आप लोगों को बताया यहाँ पे कोई भी चार्ट भी देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहा है। सो अगर आपका कितना भी पैसा बना है यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं उसका कोई भी फ़ायदा नहीं, राइट। कितने भी रिटर्न्स होंगे वो सारे के सारे जीरो होते हुए देखने को यहाँ पे फिलहाल तो मिल रहे हैं। देख लेते हैं अगर कोई इससे रिलेटेड कोई अपडेट आ जाता है तो मैं आप लोगों को ज़रूर इन्फॉर्म कर दूंगा। सो आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा तो जरूर लाइक एंड शेयर करना। एंड एक लेसन हम लोग को मिल गया कि क्यों क्वालिटी इंपॉर्टेंट होता है ओवर द क्वांटिटी, राइट। दोनों में यहाँ पे क्यों क्यों ही लिखा है, बट क्वालिटी यहाँ पे ज़्यादा क्यों इंपॉर्टेंट होता है ये अभी हम लोग को पता है यहाँ पे चल चुका है, राइट, क्योंकि ऐसे स्टॉक्स की कोई गारंटी यहाँ पे नहीं होती है। सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की list basic of stock market से रिलेटेड आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। आपका नाम और कौन सा अकाउंट लिंक के थ्रू ओपन किया है ये मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, तो ये वीडियो की लिंक आप लोगों तक पहुँचाए जरूर जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।